Choke Coils क्या होते हैं, Choke Coils कौन से प्रिंसिपल पे काम करते हैं, इनकी Construction, इनकी Working और इनके तमाम इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो के बाद मिल जाएगा। अगर हम इस तरह के ट्यूब लैंप्स की बात करें जो पहले यूज हुआ करते थे, ये बहुत कम वोल्टेज पे ऑपरेट होते थे और ऐसे और भी कई सारे बल्ब्स हैं या अप्लायंसेज हैं जो कम वोल्टेज पर ऑपरेट होते हैं। अगर उनमें एक लिमिट से ज़्यादा करंट फ्लो करने लग जाए या एक लिमिट से अधिक वोल्टेज चला जाए तो उस सिचुएशन में ये फ्यूज हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। तो इनको सर्किट में हाई इलेक्ट्रिक करंट से सेफ गार्ड करने के लिए हम लोग Choke coil का यूज कर सकते हैं। Choke coil के यूज को समझने से पहले आइए एक बेसिक सी चीज समझते हैं। अगर मान लीजिए कि हमारे पास कोई सर्किट है और इस सर्किट में सपोज करिए कि हमारे पास इस तरीके से एक बल्ब लगा हुआ है और इस बल्ब को हम एक इस बल्ब को हम एक वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट कर दिए हैं। मान लेते हैं कि इस वोल्टेज की जो वैल्यू है वो V naught sine omega T है। ये बल्ब के बारे में मुझे एक चीज मालूम है कि ये बल्ब एक पार्टिकुलर एक पार्टिकुलर अल्टरनेटिंग करंट के वैल्यू के बाद या एक पार्टिकुलर वोल्टेज के बाद फ्यूज कर सकता है। मतलब इसका अपना एक लिमिट है काम करने का, उस रेंज से अधिक अगर आप करंट दीजिएगा या वोल्टेज दीजिएगा तो ये फ्यूज कर जाएगा। तो Choke coil को समझने के लिए अभी मैं जो समझा रहा हूं उसको बहुत बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करिएगा, तो आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी कि Choke coil क्या है, इसको क्यों यूज करते हैं और क्या इसका ऑपरेशन है। ठीक है, तो अगर आपके पास ये बल्ब है और आप चाहते हैं कि ये फ्यूज ना हो, मतलब इससे करंट को आप अगर कम करना चाहते हैं, बेसिकली आगे हम लोग देखेंगे कि Choke coil का काम होता है करंट को एडजस्ट करना किसी भी सर्किट में। यहां पे अगर आप करंट को कम करना चाहते हैं तो एक जो रास्ता आपके पास है वो ये है कि यहां पर आप एक रेसिस्टर लगा दें, मतलब इस सर्किट में आप एक रेसिस्टर लगा दें। इस सर्किट में अगर आप एक रेसिस्टर लगा दीजिएगा तो ऑटोमेटिकली इस सर्किट की रेसिस्टेंस बढ़ जाएगी और रेसिस्टेंस बढ़ेगी तो यहां से कम करंट फ्लो करने लग जाएगा, तो आपका जो ये बल्ब है इसके फ्यूज होने का डर या खतरा कम हो जाएगा। लेकिन समस्या ये है कि जब आप यहां पर रेसिस्टर लगाते हैं, पहले तो आपके बल्ब का कुछ रेसिस्टेंस था ही, अब आपने एक और एक्स्ट्रा रेसिस्टर लगा दिया ताकि इस सर्किट का नेट वोल्ट मतलब करंट रिड्यूस हो जाए और ये फ्यूज होने से बच जाए। लेकिन मसला ये है कि अगर मान लीजिए कि यहाँ पे I current flow करेगा तो इस रेसिस्टर से हीट रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आपको मालूम है H is equal to I square R T से आपका जो ये रेसिस्टर है ये हीट प्रोड्यूस करने लग जाएगा। मतलब आपका ये रेसिस्टर आपकी वोल्टेज के द्वारा जो पावर डिलीवर हो रहा है उस पावर का लॉस करवाने लग जाएगा। ये रेसिस्टर आपके वोल्टेज को तो मतलब आपके एप्लियंस को तो सेव कर देगा, इस बल्ब को फ्यूज होने से तो बचा देगा, लेकिन ये कंटिन्यूअसली एनर्जी को हीट के फॉर्म में रेडिएट करेगा, जिसके कारण आपका पावर लॉस होगा। तो फिर यहां पर हम ऐसा क्या करें कि पावर का भी लॉस ना हो। Choke coil एक ऐसा डिवाइस है जो पावर के लॉस को मिनिमाइज कर देता है और साथ ही साथ करंट को भी एडजस्ट कर देता है। इसके लिए हम लोग एक दिमाग लगाते हैं कि यहां पे अगर इंडक्टर लगा दिया जाए, आपने अगर पीछे के टॉपिक्स को पढ़ा हो तो हम लोग वॉटलेस करंट पढ़े हुए हैं। एक ऐसा करंट होता है जो बिल्कुल ही पावर कंज्यूम नहीं करता, उसको हम लोग वॉटलेस करंट कहते हैं। कैपेसिटर और इंडक्टर में ऐसा होता है। अगर हम यहां पर एक इंडक्टर लगा दें, मतलब एक इंडक्टेंस ले लें, जिस इंडक्टर की इंडक्टेंस काफी ज्यादा हो और इसकी रेसिस्टेंस, हालांकि इंडक्टर भी एक कॉइल से बना हुआ है तो इसकी भी कुछ रेसिस्टेंस होगी, लेकिन इसकी रेसिस्टेंस लगभग नेग्लिजिबल हो, और अगर इसकी इंडक्टेंस बहुत ज्यादा ले लें, बहुत हाई ले लें, तो उस केस में क्या होगा कि अब ये इसके अंदर से जब ये वोल्टेज, कुछ वोल्टेज ड्रॉप ये भी करवा लेगा तो यहाँ कम वोल्टेज जाएगा, कम वोल्टेज मतलब कम करंट, मतलब अब इसके फ्यूज होने का डर नहीं रहेगा। सर यहां पर भी तो पावर का लॉस होगा। आपको मालूम होगा कि एसी सर्किट के अंदर में जब हम लोग एवरेज पावर निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है V R M S I R M S into cos phi. और इंडक्टर के केस में जब चूंकि रेसिस्टेंस इसका लगभग जीरो हो रहा है, तो इंडक्टर के केस में आपका जो इंडक्टेंस या इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है, उसके केस में आपका जो ये फाई हो जाता है ये 90 डिग्री हो जाता है, या आप यूं कह लीजिए कि कॉस फाई नियरली जीरो हो जाता है, जिसके कारण ये पावर लॉस नहीं करवाता। तो अगर हम किसी सर्किट में इंडक्टर की यूज कर लें तो हम लोग उस सर्किट के अंदर में करंट को एडजस्ट कम ज्यादा कर सकते हैं। Choke coil का भी काम यही है। आइए अब हम लोग Choke coil को बेहतर तरीके से समझते हैं। अगर हम Choke coil की बात करें तो Choke coil क्या है? Choke coil एक इंडक्टर कॉइल है या फिर एक इंडक्टर है, और आपने पढ़ा हुआ है कि इंडक्टर की जो इंडक्टिव रिएक्टेंस होती है XL, ये L omega यानी टू पाई एफ एल के बराबर होती है। तो जब फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हैं तो इसकी इंडक्टिव रिएक्टेंस भी बढ़ जाती है। तो हमने यहां पर लिखा है कि एक ऐसा इंडक्टिव कॉइल है या एक ऐसा इंडक्टर कॉइल है जो किसी भी सर्किट के अंदर में हाई फ्रीक्वेंसी एसी को ब्लॉक कर देता है और डीसी को अथवा लो फ्रीक्वेंसी एसी को पास करने देता है। Choke coil का जो यूज किया जाता है वो किया जाता है किसी भी सर्किट में अगर आप करंट के वैल्यू को एडजस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। और साथ ही साथ ये भी ध्यान में रखते हैं कि जो Choke coil जब करंट को एडजस्ट कर रहा हो तो यहां पर पावर लॉस ना हो या बहुत कम हो, मतलब पावर लॉस को भी मिनिमाइज करना है। ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है? तो वॉटलेस करंट और सेल्फ इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। अब अगर हम लोग बात करें कि Choke coil का Construction कैसे होता है, तो हमारे पास जो चोक कॉइल्स होते हैं ना, चोक कॉइल्स एक्चुअली हम लोग यहाँ पे एक ऐसा डिवाइस बनाना चाहते हैं जिसकी रेसिस्टेंस नेग्लिजिबल हो और जिसका इंडक्टेंस बहुत ज्यादा हो। तो किसी भी मैग्नेटिक कोर पर हम लोग थिक वायर की बॉन्डिंग कर देते हैं। जैसे हम लोग आयरन कोर ले लें और इसके ऊपर कॉपर वायर की अगर इसके ऊपर कॉपर वायर को लपेट दें तो ये एक Choke coil की तरह काम करेगा। हम लोग यहाँ पर ये ध्यान रखते हैं कि कॉइल का जो थिकनेस लेते हैं तार का, वो अधिक लेते हैं ताकि रेसिस्टेंस मिनिमाइज हो जाए। आर बराबर रो एल बाई ए, तो एरिया ज्यादा रखते हैं कॉइल का, थिकनेस वाला एरिया, ताकि रेसिस्टेंस कम आए। और यहाँ पर आयरन कोर का यूज किए हैं ताकि इंडक्टेंस अधिक से अधिक आए, है ना। और इसका सर्किट में यूज आपको समझ में आ ही गया, किसी भी सर्किट में एसी करंट को एडजस्ट करने के काम आएगा। हाई फ्रिक्वेंसी एसी को ब्लॉक कर देगा डीसी को, और लो फ्रिक्वेंसी एसी को धकाधक धकाधक पास करवाएगा। अब अगर हम बात करें कि ये किस तरीके से काम करता है, तो इंडक्टर के ऑपरेशन को समझना है तो बेसिकली ये एक आरएल सर्किट है। आप समझ जाइए, सीधी सी बात है कि आपके पास एक रेसिस्टर है और एक इंडक्टर है। ये एक आरएल सर्किट की तरह बेसिकली बिहेव करता है। और यहाँ पर जो यहाँ पर जो आर है वो नेग्लिजिबल है। मैं स्टार्टिंग से बोलता आ रहा हूं कि आपके Choke coil का आर जो होता है ये नेग्लिजिबल होता है, मतलब ये बहुत बहुत कम होगा आपके इंडक्टिव रिएक्टेंस से। अगर हमारे पास कोई एलआर सर्किट हो या आरएल सर्किट हो और यहाँ पे अगर वोल्टेज प्रोवाइड करें तो यहाँ पर जो इंपिडेंस आता है, इंपिडेंस मतलब इस सर्किट का जो नेट रेसिस्टेंस बोल लीजिए, नेट रिएक्टेंस बोल लीजिए, वो क्या आएगा, Z is equal to root के अंदर में XL माइनस XC का स्क्वायर प्लस XR का स्क्वायर होता है। लेकिन आपके पास तो सर्किट में सिर्फ इंडक्टर और रेसिस्टर लगा हुआ है, तो इंडक्टर और रेसिस्टर वाले में XC तो आएगा नहीं, है ना, तो ये सीधे XL का स्क्वायर प्लस R का स्क्वायर हो जाएगा। यहां पर होता है XL माइनस XC का स्क्वायर प्लस R का स्क्वायर, लेकिन यहां पर कैपेसिटर है नहीं तो XL का स्क्वायर प्लस R का स्क्वायर ये हो जाएगा। अब ये R, आप मैंने क्या कहा आपको कि यहां पर R नेग्लिजिबल है, मतलब लगभग लगभग जीरो के तरह ट्रीट कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे जो इंपिडेंस हो जाएगी ये लगभग लगभग क्या हो जाएगी, XL के स्क्वायर के बराबर, यानी सीधे XL के बराबर, यानी L ओमेगा के बराबर। एक और चीज ध्यान रहे, एक और चीज ध्यान रहे कि हम लोग यहां पर अगर बात करें कॉस फाई की, पावर फैक्टर की, किसी भी एसी सर्किट में हम लोग जो पावर फैक्टर निकालते हैं, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा भी रखा है, इसका एक वीडियो है average power in AC circuit, वहां आप जाके देखेंगे। इसके लिए मैंने लिखवाया था cos phi is equal to R upon में जेड, ठीक है। और यहां पर जो आपका जेड आया ये क्या आया, ये आया आर अपॉन में एल ओमेगा, या आप ये बोल लीजिए आर अपॉन में XL, मतलब इंडक्टिव रिएक्टेंस। क्योंकि आर की वैल्यू बहुत बहुत छोटी है XL से, मतलब एक छोटी चीज को आप बहुत बड़ी चीज से डिवाइड कर रहे हो, तो ये लगभग लगभग क्या आ जाएगा, कॉस फाई लगभग लगभग क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। मतलब आपके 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 Choke coil वाले सर्किट में Choke coil जो पावर कंजम्पशन करेगा वो लगभग लगभग जीरो के बराबर करेगा, या तो ये वैल्यू बहुत छोटा आएगा या नियर टू जीरो आएगा। मतलब अब हम यहां पर अगर एवरेज पावर की बात करें या पावर लॉस की बात करें, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला किसी भी एसी सर्किट के लिए होता है V naught I naught by two बोल लीजिए, या फिर V R M S into I R M S बोल लीजिए, इंटू कॉस फाई होता है।
V naught I naught peak value है, और जब वी आर एम एस के टर्म में लिखेंगे तो आप V R M S R R M S बोल दीजिए। लेकिन यहाँ पर तो चूंकि आपके एल आर सर्किट का जेड या एक्स एल इतना ज्यादा है आर से कि आर बाई एक्स एल को आपने नियरली जीरो ले लिया है, तो यहाँ पर पावर लॉस जो होगा, पावर लॉस ये कॉस फाई जीरो, तो ये पूरा का पूरा क्या हो गया, जीरो। तो आपका Choke coil सर्किट के अंदर में पावर लॉस को मिनिमाइज कर ले रहा है और करंट को एडजस्ट कर दे रहा है, ठीक है। अगर आप बात करें ये कितने टाइप का है, तो आपके Choke Coils दो टाइप्स के होते हैं। आपके Choke Coils दो टाइप के होते हैं। अगर आपको लो फ्रिक्वेंसी एसी को रिड्यूस करना है तो एएफ Choke coil यानी ऑडियो फ्रिक्वेंसी Choke Coils का आप यूज करते हैं, जहां पर आपके पास सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर, सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर वायर की बाउंडिंग्स होती है, ठीक है। और अगर आपको हाई फ्रिक्वेंसी एसी को ब्लॉक करना है तो उसके लिए आप एयर कोर्स वाले सिंपल Choke Coils को यूज कर सकते हैं। अब Choke Coils के यूज के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। फ्लोरोसेंट बल्ब्स वगैरह में इसका यूज किया जाता है सर्किट को हाई करंट से सेफगार्ड करने के लिए। तो Choke Coils को अपने क्लास नोट्स में लिख लें, ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकता है। Thank you so much.